आईटीआई यानी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, जिसका लक्ष्य भारत के युवाओं को औद्योगिक प्रशिक्षण के माध्यम से कुशल, समृद्ध, सक्षम, सशक्त और आत्मनिर्भर बनाते हुए भारत को समृद्धि के शिखर तक पहुंचाना है। इसकी नींव भारत के पहले प्रधानमंत्री स्वर्गीय पंडित जवाहरलाल नेहरू ने शिल्पकार प्रशिक्षण योजना यानी क्राफ्ट्समैन ट्रेनिंग स्कीम के तहत सन 1950 में युवाओं में तकनीकी कौशल बढ़ाने और उन्हें लाभकारी रोज़गार के लिए सशक्त बनाने के उद्देश्य से रखी थी। इस संस्थान का मकसद भारत के लाखों युवाओं को तकनीकी और व्यावसायिक प्रशिक्षण के माध्यम से रोज़गार उपलब्ध कराना है, ताकि भारतीय अर्थव्यवस्था के औपचारिक और अनौपचारिक दोनों ही क्षेत्रों में कुशल श्रमिकों के सतत प्रवाह को सुनिश्चित करते हुए उद्योगों की उत्पादकता गौरवपूर्ण तरीके से बढ़ाई जा सके। साथ ही शिक्षित युवाओं को व्यवस्थित तरीके से तकनीकी और व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान कर उनमें औद्योगिक रवैया विकसित किया जा सके और बेरोजगारी की समस्या को कम किया जा सके। औद्योगिक प्रशिक्षण के माध्यम से नारी सशक्तिकरण, अर्थव्यवस्था में जान डालने और नए रोज़गार के अवसर पैदा करने के क्षेत्र में हरियाणा सरकार स्वर्गीय पंडित जवाहरलाल नेहरू के सपनों को साकार करते हुए अपने लक्ष्य की ओर बड़े ही प्रभावी ढंग से अग्रसर है। हरियाणा औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग बेरोजगार युवाओं को 131 सरकारी आईटीआई के माध्यम से उच्चतम तकनीकी और व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान कर रही है, जिसमें 31 आईटीआई सिर्फ़ महिलाओं के लिए ही आरक्षित हैं। इसके अलावा शिल्पकार प्रशिक्षण योजना यानी क्राफ्ट्समैन ट्रेनिंग स्कीम के तहत चौरानवे प्राइवेट आईटीआई संस्थान भी राज्य में तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा के प्रचार प्रसार में अहम योगदान दे रहे हैं। इन संस्थानों में एक वर्ष, दो वर्ष तथा तीन वर्षों का नियमित पाठ्यक्रम संचालित किया जाता है। सरकारी आईटीआई में वर्तमान शैक्षणिक सत्र 2012-2013 में एडमिशन के लिए 2505 ट्रेड यूनिटों में उनतालीस सीटें निर्गत की गई हैं। तो वहीं चौरानवे प्राइवेट आईटीआई संस्थानों में 910 ट्रेड यूनिटों में 14,416 सीटें एडमिशन के लिए उपलब्ध हैं। सन 1966 में जब हरियाणा का गठन हुआ था, तब राज्य में 48 औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में सिर्फ़ 7,156 सीटें ही उपलब्ध थीं।
लेकिन आज हालात बिल्कुल अलग हैं। पूरे राज्य में 225 आईटीआई संस्थानों का जाल फैला हुआ है। इकहत्तर ट्रेडों में तिरपन हजार साठ सीटें प्रशिक्षण के लिए मौजूद हैं। 25 नए आईटीआई संस्थान प्रस्तावित हैं। इसके साथ ही नौ अन्य आईटीआई का विस्तार होना है, जिससे राज्य में कुल मिलाकर 14,500 सीटें बढ़ जाएँगी। आईटीआई में प्रशिक्षण की गुणवत्ता को उन्नत करने के लिए नियमित रूप से पाठ्यक्रम में सुधार, प्रशिक्षण पद्धति और प्रशिक्षकों के प्रशिक्षण में सुधार किया जा रहा है। साथ ही बाजार की मांग और उद्योगों के परिदृश्य के अनुरूप के नए ट्रेडों को काफी विचार विमर्श और शोध के बाद विकसित तथा पाठ्यक्रम में शामिल किया जाता है। प्रशिक्षण को प्रासंगिक और उपयोगकर्ताओं यानी यूजर्स के प्रति जवाबदेह और उन्नत बनाने के उद्देश्य से 29 बड़े औद्योगिक घरानों ने पैंसठ आईटीआई को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तर्ज पर एडॉप्ट किया है।
हरियाणा सरकार के महत्वपूर्ण इनिशिएटिव और स्किल डेवलपमेंट के साथ हम कई सालों से जुड़े हुए हैं। हमारा ऑब्जेक्टिव था कि जो अच्छी प्रैक्टिसेस हम मारुति सुजुकी में चला रहे हैं, उन प्रैक्टिसेस को हम आईटीआई में लाएँ और आईटीआई का सुधार उससे हो सके। एंड जिसका, जिसके कारण जो स्टूडेंट जो आईटीआई से बाहर निकल रहे हैं वो एम्प्लॉयबल हों, उनको अच्छी नौकरी मिल सके। नाउ इसको करने के लिए हमने चार एरिया को चुना। एक तो आईटीआई के इंफ्रास्ट्रक्चर को, कि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर लेटेस्ट होना चाहिए जो कि इंडस्ट्री में आजकल चल रहा है। दूसरा, उनके जो टीचर्स हैं, जो पढ़ाने वाले हैं, उनका स्तर, उनका लेवल इतना अच्छा हो कि वो अच्छी तरह पढ़ा सकें एंड वो जो लेटेस्ट जो आज के इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट है वो पढ़ा सकें। तीसरा हमारा ऑब्जेक्टिव था कि एक जो स्टूडेंट है उसकी ओवरऑल डेवलपमेंट हो, स्किल भी हो और उसकी ओवरऑल सॉफ्ट स्किल भी डेवलपमेंट हो और जो, जो कि वो इंडस्ट्री में जाकर फेस कर सके। और लास्ट जो सबसे इम्पॉर्टेंट Part है कि वो इंडस्ट्री से कनेक्ट बना सके और उस इंडस्ट्री का पता हो कि जहाँ पे जा रहा है उसमें किस तरह का कल्चर होता है और उस कल्चर को वो यहीं से जान सके जाने से पहले।
आईटीआई का मूल उद्देश्य तकनीकी और व्यावसायिक प्रशिक्षण के द्वारा पढ़े लिखे नौजवानों को रोजगार एवं स्वरोजगार के माध्यम से बेरोजगारी से निजात दिलाना है। राज्य में पॉलिटेक्निक तथा इंजीनियरिंग कॉलेजों की संख्या तो विविध रूप से बढ़ी, लेकिन फैक्ट्री और उद्योगों में सतही तौर पर काम करने वाले कारीगरों के प्रशिक्षण पर उतना ध्यान नहीं दिया गया जिसके वो हकदार थे। कुशल श्रमिक औद्योगिकरण, आधुनिकीकरण और व्यापार को बढ़ावा देने के साथ अर्थव्यवस्था में चार चाँद लगाने के लिए बहुत ही आवश्यक हैं।
इन्हीं उद्देश्यों और आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए आईटीआई विभिन्न योजनाओं के तहत युवाओं को प्रशिक्षित कर रहा है। हरियाणा को तकनीकी और व्यावसायिक रूप से सक्षम बनाने की पहल करते हुए आईटीआई हरियाणा ने कई उपलब्धियाँ हासिल की हैं। वित्तीय वर्ष 2005-2006 में 78 के मुकाबले 2012-2013 में आईटीआई संस्थानों की संख्या बढ़कर 131 हो गई है। नतीजतन आईटीआई की प्रवेश क्षमता 15,188 से बढ़कर 40,133 हो गई। प्राइवेट आईटीआई संस्थानों की संख्या 19 से बढ़कर चौरानवे हुई, जिसके फलस्वरूप प्रवेश क्षमता 2005-2006 के मुकाबले 1372 से बढ़कर 14,392 हो गई। उद्योगों को विश्वस्तरीय एवं कुशल कारीगर प्रदान करने के उद्देश्य से सरकारी आईटीआई में 19 उत्कृष्टता केंद्र यानी सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस खोले गए। प्रशिक्षण को उन्नत बनाने के उद्देश्य से 29 बड़े औद्योगिक घरानों ने पैंसठ आईटीआई को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तर्ज पर एडॉप्ट किया है। विभिन्न परियोजनाओं के तहत उनहत्तर आईटीआई को सिविल कार्यों और उपकरणों के आधुनिकीकरण के उद्देश्य से अपग्रेड किया गया है। कार्यात्मक, वित्तीय तथा प्रबंधकीय स्वायत्तता के उद्देश्य से 77 आईटीआई संस्थानों को सोसाइटीज में तब्दील किया गया है। इन्हें शॉर्ट टर्म कोर्सेज चलाने, अपने कर्मचारियों को मानदेय अनुदान देने तथा स्थानीय जरूरतों के हिसाब से शिक्षक नियुक्त करने का पूर्ण अधिकार प्राप्त है। कौशल विकास योजना यानी स्किल डेवलपमेंट इनिशिएटिव स्कीम के तहत पैंसठ से अधिक प्रशिक्षण प्रदाताओं को पंजीकृत किया गया है।
मेरा नाम विजय कुमार है। मैं यहाँ रोहतक आईटीआई में मारुति और आईटीआई रोहतक की तरफ से चलाए जा रहे इंग्लिश स्पीकिंग प्रोग्राम में कम्युनिकेशन फैकल्टी के तौर पे काम करता हूँ। बेसिकली ये प्रोग्राम रूरल बैकग्राउंड से आने वाले बच्चों को टारगेट करके डिज़ाइन किया हुआ है, क्योंकि इंग्लिश को लेके उनमें बड़े सारे हेजिटेशन और इनर्शिया होता है, उसको तोड़ के उनको वर्क इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ढालना हमारा बेसिकली मकसद होता है। एक्चुअली इस प्रोग्राम को कई स्टेजेस में डिवाइड किया गया है। मेन फोकस जो है इस प्रोग्राम का इंग्लिश कम्युनिकेशन होता है, बट उसके अलावा उनको सोशल कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए उनकी एक्सपोजर विजिट करवाना, उनके इंटरपर्सनल और बिहेवियर क्लासेस कंडक्ट करना, इसके अलावा उनको प्रेजेंटेशन और इंटरव्यू टिप्स के अलावा उनकी ग्रूमिंग और एटिकेट्स को ध्यान में रख के भी इस करिकुलम को डिज़ाइन किया गया है। ये प्रोग्राम टू एंड हाफ मंथ से थ्री मंथ तक वेरी करता है, जिसमें डिफरेंट एक्टिविटीज़ को अकॉर्डिंग टू जो बच्चे हमारे पास इनरोल होते हैं उसके हिसाब से उनका डिवीज़न किया जाता है।
और इस योजना के तहत तैंतीस हजार से अधिक अभ्यर्थियों को लाभान्वित किया गया है।
हाय, मेरा नाम उमेद है। मैं रोहतक आईटीआई का स्टूडेंट हूँ। अगस्त 2011 में मेरा एडमिशन हुआ था। मैंने इंग्लिश की क्लासें भी ज्वाइन की हैं। वहाँ मैंने अपने स्ट्रेंथ और वीकनेस के बारे में पता चला। आईटीआई में जाने के बाद मुझे टेक्निकल नॉलेज हुई। यहाँ का स्टाफ बहुत ही अच्छा है। टीचर्स बहुत अच्छा प्रशिक्षण देते हैं हमें। यहाँ यहाँ पर जो है इंग्लिश क्लास मैंने जब से ज्वाइनिंग की, सर सर ने बताया, वहाँ पे उन्होंने इंटरव्यू का कुछ टिप्स दिए थे। अब हम इंटरव्यू देने जाते हैं तो वहाँ पे हमें कोई दिक्कत नहीं आती और हम अच्छी तरह से इंग्लिश बोल भी लेते हैं और बोलने की कोशिश भी करते हैं। पहले हमारे जीवन का कुछ लक्ष्य नहीं था, बट इंग्लिश की क्लास ज्वाइनिंग करने के बाद सर ने हमें बताया अब हम कुछ करना चाहते हैं, हम कुछ बनना चाहते हैं। मैं सोचता हूँ आईटीआई करने के बाद मेरा भविष्य उज्जवल हो रहा है। जब मैंने आईटीआई नहीं की थी तब मेरा कुछ लक्ष्य नहीं था, बट आईटीआई करने के बाद मैं अपना लक्ष्य निर्धारित करना चाहता हूँ और मैं अब एक ऑटोमोबाइल इंजीनियर बनना चाहता हूँ।
कैंपस में इंटरव्यू यानी साक्षात्कार के लिए हर साल जॉब मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें मारुति जैसी बड़ी कंपनियाँ हिस्सा लेती हैं।